प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। मैं आपकी हिंदी शिक्षिका संगीता भट्टड़। आज का टॉपिक है पार्ट दो, वर्ण विचार, व्याकरण से। पहले के वीडियो में भी हमने ये पढ़ा, आज हम, मैं इसका पुनरावर्तन करवा रही हूँ। पहले के वीडियो में हमने जाना कि वर्णों के निश्चित क्रम को क्या कहते हैं बच्चों? वर्णमाला। और वर्ण के दो भेद होते, वो आपको याद ही होंगे। तो वो कौन से? स्वर और व्यंजन। तो स्वर होते हैं ग्यारह और व्यंजन होते हैं तैतीस। और जो क्ष, त्र, ज्ञ, श्र, ये क्या होते हैं बच्चों? संयुक्त व्यंजन। अब मैं आपको पुनः याद दिलाती हूँ कि स्वरों को मात्राएं होती है। स्वर यदि व्यंजन से पहले जुड़ते हैं तो वे अपने मूल रूप में लिखे जाते हैं, पर स्वर जब व्यंजन के बाद जुड़ते हैं तो वे अपने मूल रूप में न जुड़कर कुछ निश्चित चिन्हों के रूप में जुड़ते हैं। इन चिन्ह चिन्हों को स्वरों की मात्राएं कहते हैं। हमने आप पहले भी पढ़ा है, अ की कोई मात्रा नहीं होती और बाकी सभी स्वरों की मात्राएं होती है। तो अब देखिए, अ कोई मात्रा नहीं, प हलंत प्लस अ क्या बना? प। इससे शब्द क्या बना? पल, पकड़। आ, इसकी मात्रा ऐसी होती है, तो र प्लस आ, ये क्या हो गया? रा। इससे शब्द क्या बना? रात, राजा। छोटी, इसकी मात्रा पहले लगती है। अब हम ग पे छोटी की मात्रा लगाएंगे तो क्या बन गया ये? गी। इससे शब्द क्या बने? गीन, गिलास। अब है बड़ी, बड़ी ई की मात्रा बाद में लगती है। च प्लस बड़ी तो क्या बन गया? ची। इससे शब्द बना है चील, चीता। छोटा ऊ, यहाँ स प्लस छोटा ऊ तो सु। इससे शब्द क्या बन गया? सूर, सुराही। बड़ा ऊ, ज पे हम बड़ा ऊ लगाएंगे, ज प्लस बड़ा ऊ, तो इससे शब्द क्या बना है? जू। इससे बन गया शब्द जूता, जूस। री, री की मात्रा हमेशा नीचे लगती है। अब हम क पे री की मात्रा लगाएंगे तो क्या बन गया? क्रू। इससे शब्द क्या बन गए? कृपा, कृषक। ए, ए की मात्रा ऊपर लगती है, एक ही लगती है, तो हम म पे ए की मात्रा लगाए तो क्या बन गया बच्चों? मे। इससे शब्द बना है मेल, मेरा। ए, ए पे दो मात्रा है, तो हम ये फ पे ऐ की मात्रा लगा रहे हैं, तो फै। इससे शब्द बन गया फैलना, फैसला। ओ, ओ की मात्रा एक नीचे और एक ऊपर, ऐसे। तो छ पे हम ओ की मात्रा लगाने से क्या बन गया? छो। इससे शब्द बनाए छोटा, छोड़ना। औ औ पे नीचे एक और ऊपर दो मात्रा, तो द पे औ की मात्रा लगाए तो क्या बन गया? दौ। तो इससे शब्द बनेंगे दौड़, दौलत। अब यहाँ देखो, स्वर व्यंजन के साथ भी शब्द बनते हैं। स्वर अपने मूल रूप में व्यंजनों के साथ जुड़कर भी शब्द बनाते हैं। जैसे स्वर अ, स्वर व्यंजन के साथ तो अ है तो अनार, अदरक। यहाँ पे दोनों पहले अक्षर अ आए हैं, मतलब स्वर, और बाकी दोनों क्या है? व्यंजन। तो इसके साथ भी ऐसे शब्द बनते हैं, जैसे आ, आम, आग, छोटी, ई, इमली, इमरती, ई, ईख, ईश्वर, उ, उड़ना, उत्तर, ऊ, ऊन, ऊपर, री, ऋषि, ऋण, ए, एक, एड़ी, ऐ, ऐनक, ऐरावत, ओ, और, ओस, औ, औरत, औजार। जैसे हमने पहले भी देखा, क्ष, त्र, ज्ञ और श्र, ये क्या हो गए? संयुक्त व्यंजन। ये दो अक्षर से बनते हैं। तो इसके अतिरिक्त भी हम दो व्यंजनों को जोड़कर संयुक्त व्यंजन या संयुक्ताक्षर बना सकते हैं। इन्हें बनाने के लिए पहला व्यंजन स्वर के बिना और दूसरा व्यंजन स्वर के साथ आता है। जैसे यहाँ पे बता रही हूँ, च हलंत प्लस च, तो ये हो गए च। इससे शब्द बनते हैं बच्चा, सच्चा, कच्चा। आप कई शब्द बना सकते हो। दूसरा, च हलंत प्लस छ, तो ये छ हो गया। तो अच्छा, लच्छा, मच्छर, स्वच्छ। अब आप नीचे देख के इसका अभ्यास कर सकते हो। अब मैं पुनः एक बार वर्ण विच्छेद आप समझाती हूँ। पुस्तक, तो प पे कौन सी मात्रा है? छोटा उ, तो प प्लस छोटा उ, प हलंत। बाद में आधा स है, तो हम स को पूरा लिख के उसको हलंत कर देंगे तो वो हो जाएगा आधा। बाद में प्लस त, ये त पूरा है तो हम इसको त मतलब त प्लस अ, त हलंत, तो ये हो जाएगा त। बाद में है क, तो क बोलते वक्त क और अ निकल रहा मुंह से, तो क प्लस अ। अब इसका वर्ण विच्छेद हो गया पुस्तक। दूसरा जैसे थाली, थ पे कौन सी मात्रा है? आ, तो हम क्या लिखेंगे? थ हलंत प्लस आ, था। अब ली, ल पे कौन सी ई की मात्रा है? बड़ी, तो ल हलंत प्लस बड़ी। अब आपको वर्ण विच्छेद ऐसे कोई भी शब्द लो और वर्ण विच्छेद करने का अभ्यास करना है। धन्यवाद।